हाई गाईज दिस वीबू और आप मुझे देख रहे हो इंडिया रेल्ष पर गाईज सो आगे तैं एक और नहीं वीडियो में आज मैं आप किससे बात करने वाला हूँ आई 20 के अपडेट्स के बारे में क्या-क्या अपडेट्स आ रहे है आई 20 को लोगे मुझे लगा कि शायद आपके साथ में शेर कर देना चाहिए तो इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन से वेरियंट्स आ रहे हैं और उन वेरियंट्स कितने और हर एक variant के हिसाब से कौन-कौन से engine specifications है यानि कि कौन-कौन से engine किस-किस variant में आ रहे हैं यह सब चीज़े हम लोग आपके साथ में डिसकस करने वालों बहुत कोई अपडेट है जल्दी से start करते हैं in case you have missed out in subscribing आर चैनल जल्दी से subscribe कर लिजे आया है क्योंकि हम लोग कि ऐसे ही Automobile के updates आपके लिए बनाते रहते हैं तो जल्दी से subscribe कर लिए और instant bell notification भी यहाँ पर turn on कर दीजेगा बाकी तो एक अच्छा सा product में आपके लिए लेके आया हूँ एक इंपक्त दो एक बर दो मेरे AC के वेंट से जो है वो चीजे काट जीदी मेरे किसे जानने वाले के तो यहाँ पर समस्य है इससे न्यादी क्योंकि यह एल्ट्रासॉनिक साउंड वेजता है उन चूहों के लिए और वो अकसर आपके गाड़ी से दूरी रहते तो काफी अ नीचे डिसकांटिद लिंक मैंने आपके साथ में शेयर गया होगा है अब यहाँ पर ट्रिम्स के बारे में बात कर लेते हैं ली यहां अने वाली है थर्टी वेर्ट्रेंट्स में और चार ट्रिम्स यहाँ पर ऑफ़ गये जाएंगे यह जो चार अजिग है वह मैं आपको जो है वो divide किये गए हैं वो मैं आपके साथ में यहाँ पर share कर देता हूँ देखो गई जो इसका पहले वाला variant था जो current generation variant है या current generation product है वो 1.2 liter के इंडिजन के साथ में आता था उसके साथ में diesel engine BS6 की वज़े से discontinue कर दिया गया था यहाँ पर अच्छी बात ही है कि इस बाड़ यह डीजल के साथ में आएगी और जो इसका 1.2 liter का engine है जो पुराने वाली generation में है वो अभी नए वाली generation में भी continued रहेगा और उसके चार trims जो है वो यहाँ पर introduce होंगे चार trims जो है वो Magna, Asta, Sports and Asta optionally यह 4 trims जो है वो यहाँ पर रहने वाले है पेट्रोल 1.2 liter का engine option है यह 4 cylinder का option है और आपको तक्रीब 84 PS की power देता है 114 newton meter के आसपास जो है power figures deliver करता है एक अच्छी बात यह कि यह आपके साथ में CVT में आएगा और CVT उपलब्द होगी केवल और केवल बीच के दो variant में यानि के आप Sports और Asta में जो है वो CVT का मजा ले सकते हो इस 1.2 liter के engine के साथ में तो यहाँ पर 4 और 2 यह total हो गए यहाँ पर 6 variants और बाकी के जो 7 variants है मैं यहाँ पर आपको count करा देता हूँ देखो 1.2 liter engine option के साथ में petrol hue type की अगर मैं बात करो तो एक 1.0 liter का भी petrol engine आएगा यह जो petrol engine है यह sad part यह है कि यह केवल और केवल आपको sports और Asta trim और offer किया जाएगा IMT में कोई भी manual आपको यहाँ पर offer नहीं होगा तो थोड़ा ध्यान से सुनियेगा IMT यहाँ पर offer किया जाएगा 1.0 liter के petrol engine के साथ में और अगर आप DCT खरीदते हो तो यह top trims पर जाएगा यानि के Asta and Asta optional में यह 4 trims यानि के आपको यहाँ पर हो गए है 1.0 liter के petrol turbo charge engine के साथ में हाला कि power figure जो है वो reduce की गई है जतनी venue में थी या वर्ना में थी और गाडियों में थी उतनी नहीं है यह grand item NEOS के जतनी जो है यहाँ पर मुझे लगता है 100 PS के आप आसपा जो है वो 170 के आसपा जो उसके top figures है वो यहाँ पर इंट्रड्यूस किया जाएगा यह complete वो ही engine होगा यह detune किया जाएगा तो all together अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो यह 10 trims हो गए है 6 पहले trim और 4 यह वाले trim last but not the least अब बात कर लेते हैं diesel option की जो 1.5 meter के diesel engine option है वो 100 PS की power updates करेगा 255 Nm talk के आसपास और यह 3 trim में अवलेबल होगा यह तो आप उसको base trim में खरीजे magna के साथ में या sports के साथ में या फिर esta option के साथ में यहाँ पर esta variant जो है वो यहाँ से निकाल दिया जाएगा और esta option यह 3 trims के साथ में आईगी यानि कि all together आपके पास में हो गए है 13 variants guys अब इन 13 variants में तो यह गाड़ी यहाँ पर launch होगी और यह मैंने trims आपके साथ में share कर दिया बाकी color options या फिर क्या features होंगे कुछ भी नए updates आते हैं मैं आपके साथ में सबसे पहले आपर share करने वाला हूँ So in case you haven't subscribed to our channel yet, जल्दी सबस्क्राइब कर लीजे